इस्टुडेंट्स वी विल डिस्कस अबाउट दा इंपोर्टेंट न्यूज फर्स्ट न्यूज इस रिगार्डिंग दा प्रोटेस्ट के परस्पेक्टिव से है इस्टुडेंट्स वेस्ट बंगोल के वहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज के दुवरा जो हीनियस क्राइम अगेश्दा डोक्टर है उस केस के रिगार्डिंग में जो प्रोटेस्ट है वो किया गया इस्टुडेंट्स जब भी प्रोटेस्ट के बारे में हम रीड करते हैं तो आपको आर्टिकल 19 के बारे में जरूर से पता होना चाहिए आप देखे कि जो आर्टिकल 19 है राइट त्फ्रीडम का ये पार्ट है पर आर्टिकल 19 के अंदर जो पीस्पूल असमली है उसके बारे में मेंशन किया गया है कि every Indian परसन को यहाँ पे राइट है कि उनके दुआरा जो peaceful assembly है उसको conduct किया जा सकता है without arms के basis पे कि assembly के दुरान में उनके पास जो weapons है जो arms है वो नहीं होने चीए उसके regarding में peaceful way में जो assembly है उसका conduct उनके दुआरा हो सकता है students जब भी peaceful assembly के बारे में हम read करते हैं तो आपको इसके जो reasonable restrictions है उनके बारे में भी पता होना चीए आप देखी कि जो country का sovereignty and integrity है उसका जो violation है वो ना किया जाए peaceful assembly के दुआरा और जो local public order है उसका भी जो disturbance हो ना create हो students local जो public order है उसके अंदर traffic management उसको भी include किया गया है कि आप देखी कि जो traffic management है traffic की regarding में जो disturbance है वो भी ना create किया जाए public order की regarding में तो peaceful assembly आपका इस तरीके से होना चीए कि completely orderly way में होना चीए वहाँ पर violence का जो situation है वो ना create करें और या आप देखी कि कि किसी भी तरीके का जो weapons वो आपके दुआरा नहीं carry किया जाए तो students ये peaceful assembly के बारे में था जो article 19 के अंदर every Indian citizen को जो right है वो grant किया गया है क्या student जो Indian person नहीं है जो foreigner है उसको भी जो article 19 के अंदर जो fundamental right है वो इंडिया के अंदर दिया गया है क्या foreigner persons के दुआरा भी जो protest है जो freedom of speech and expression है उसको यहाँ पे exercise किया जा सकता है तो students आपको पता होना चाहिए कि हमारे जो fundamental rights है basically आपको पहले तो fundamental rights के बारे में पता होना चाहिए कि article 12 to 35 article 12 to 35 Indian constitution के part 3 के अंदर में जो fundamental rights है उनके बारे में mention किया गया है every Indian person का जो overall development है उसके जो overall development की regarding में जो rights है उनका काफी ज़्यादा impotence है आप देखी कि जो foreigner person है जो बाहर के जो लोग है उनको कुछ fundamental rights है वो इंडिया के अंदर आपको नहीं देखने के लिए मिलेंगे जैसे कि article 15 है article 15 उनको नहीं मिलेगा article 15 के अंदर क्या right है कि discrimination के perspective से religion, race, caste, sex and place of birth के regarding में discrimination है वो नहीं किया जा सकता है article 15 के लाव आप देखी कि 16 है employment के अंदर जो reservation का जो concept है कि public employment के regarding में आपको यहाँ पे कुछ rights है वो दिये गए हैं जिसके कुछ exception भी है तो 15, 16 आर्टिकल 19 है, आर्टिकल 19 जो आपका freedom of speech and expression के regarding में है association के formation के regarding में, complete India के अंदर जो आपको movement है उसका भी जो right है वो grant किया गया है article 19 के तरू में पर आप देखी कि article 29 and 30 जो आपको basically minority communities के जो cultural and education institutions के establishment के regarding में है तो यह जो fundamental rights है वो foreigner persons को नहीं available है उनको यह जो rights है उसका exercise है वो नहीं कर सकते है तो students यह तो protest के बारे में हुआ next अगर हम discuss करें तो हमारी जो president mem है उनके दुआरा women's के against में जिस तरीके का mind sight है उसको counter करने के regarding में एक article है उसके तरू उनके दुआरा अपने जो views है उनको mention किया गया उनके दुआरा बताया गया कि women's को किस तरीके से यहाँ पर जो है जे कुछ persons के दुआरा less capable way में observe किया जाता है तो उसी के बारे में उनके दुआरा mention है women's के against में जो crime है उसको भी stop करने का जड़रत है इस्टुडेंट जब भी हम women's के perspective से read करते हैं एक तो आपको article 15 के बारे में पता होना जाए कि women's and children's के regarding में जो rights है जो यहाँ पर low जो उसको frame करना है उनको किसी भी तरीके का discrimination है वो face ना किया जाए इसके लाव आप देखी कि हमारा जो fundamental duty है हमारे जो fundamental duty है सौन सिंग कमेटी का recommendation के बाद में USSR के अंदर आपको जो fundamental duties का जो concept हुआ करता है वहाँ से इसको insight किया गया है आप देखी कि 40 second constitution amendment act के थुरू में हमारे जो constitution का article है article 51A के थुरू आपको इसका जो insertion है constitution के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा fundamental duties का तो fundamental duties के अंदर जो duty number E है उसके अंदर बताया गया है कि हमारे country का जो composite culture है जो brotherhood है उसका spirit को हमें promote करना है और जो भी derogatory practice है against the woman उसको हमें यहाँ पे renounce करने का जरूरत है कोई भी ऐसा practice जिससे की woman का जो status के अंदर में जो degrade है वो आपको देखने के लिए मिले तो ऐसी जो custom है जो ऐसी practice है उनको आप देखे कि remove करने का उनको renounce करने का जरूरत है उसके बारे में भी fundamental duty के perspective से mention किया गया है basically fundamental duties क्या है आप complete country के इंदर रहा करते हो इसके citizen हो तो citizen होने के नाते आपके कुछ duties हैं कुछ करतवे हैं जो आपको follow करने जैसे की हमारा जो national flag है national anthem है उसको हमें respect करना है हमारे जो founding leaders हैं जिनके दूरा freedom को हमें grant किया गया freedom को हमें मिला है independent country तो उनको भी हमें respect करने का जरूरत है उनके जो noble ideas है उन्हें तो इस तरीके से कुछ fundamental duties है जो यहाँ पे mention की गई है every Indian citizen का जो responsibility है उसको यहाँ पे बताया गया next अगर हम discuss करें बंगलादेश के perspective से है आप देखी कि बंगलादेश के वहाँ पे Islamic जो party है वहाँ पे जो Islamic party है उसका जो ban है उसको remove किया गया है originally यह पाकिस्तान जब form हुआ था 1947 के समय में तो उसी का आप देखी कि जमात हुआ करता था जमात इसका name है पर जमात को वहाँ पे ban है वो कर दिया गया था जो जब बंगलादेश है वो create कि वहाँ उसके बाद में आप देखी कि जमात है उसका जो ban है वो आपको देखने के मिलेगा पट वहाँ पर जो ban है उसको यहाँ पर रिमू किया गया है उसी के बारे में यहाँ पर mention है बंगलादेश के perspective से इस्टुडेंट्स बंगलादेश के बारे में जब भी हम read करते हैं तो आप देखी कि इंडिया का role है बंगलादेश के freedom के अंदर में इंडिया के इंडिया का जो नाइबर हुड का जो पॉलीस ही है उसी के regarding में काफी सारे जो प्रोजेक्ट से वो चलाई गए हैं जैसे अकूरा से अगरलता का जो railway link line है वो आपको देखने के लिए मिलेगा 40096 किलोमेटर का जो 40096 किलोमेटर का जो border है वो सेयर किया जाता है इंडिया के वो आप जरूर से बताना या आपका होमवर्क है आपको फाइप स्टेट जरूर से पता होने चाहिए कि मिजोरम के दौरा अपना border share किया जाएगा मेगाल्या है तिरुकरा जो अभी न्यूज के अंदर में था किस वज़े से न्यूज के अंदर में था कि वहां से एकसस वो प्रेंड्स यह तो आप देखें कि जो बोडर स्टेट से उनके बारे में डिसकस किया टोटल हमने एरिया के बारे में डिसकस किया 4,096 किलोमेटर है हमारे काफी सारे प्रोजेक्ट भी है जैसे अकूरा से अगरलता का जो रेल्वे लिंक लाइन है हमारे यहां पे से उनको यूज किया जाएगा अकूरा से अगरलता का एक रेल्वे लिंक लाइन भी आपको देखने के लिए मिलता है अकूरा से अगरलता का जो रेल्वे लिंक लाइन है वो भी आपको देखने के लिए मिलेगा और इंटीग्रेटेड जो चेक पोस्ट है जो मिनिस्ट्री प्रजेंट समय में जो पर बंगलादेश के वहां पर जिस तरीके का जो अंड्रेश्ट का सिच्वेशन क्रियेट हुआ माइनुरी कम्मुनिटी इसके अगेंश्ट में जो आटेक्स किये गए तो आप देखी कि एंटी इंडिया जो सेंटिमेंट से वहां पर देखने के लिए रंगपुर के अंदर में इंडिया के दौरा इंडिया और रसिया के दौरा आप देखी कि नुक्लियर पाउर प्लांट है उसको भी वहां पर सेट अप किया गया अकूरा से अगरलता का जो रेल्वे लाइन है वो भी आपको पता होना चाहिए तो आपके दो होंबर के यहा हमारा इंटिग्रेटीड चेक पोष्ट वो बंगलादेश बोड़र के वहां पर ही सिच्मेटेड है कि रक्सूल नाम का जो लो नाम का जो लो व। बंगलादेश को वहां परी है तो इस तरीके से आपको इंटिग्रेटीड चेक को स्बार आप भारे में पता ओना चाहिए नेक्स्ट अगर हम बात करें, स्टूडेंट्स आसाम के अंदर फलड की रिगार्डिंग में एक फोटो है, उसको यहाँ पे शो किया गया है, पर आप देखी कि डेंचा जो वहाँ पे एक जो क्रोप है उसको उगाय जाता है, तो उसके जो ड्राइड जो इस्टीक से उनको द आप देखी कि काफी बार हमारे यहाँ पे अगर आपने अग्रिकल्चर प्रेक्टिस के अंदर उबजर्व किया हो, अगर आप रूरल इरिया से बिलोंग करते हो, अग्रिकल्चर प्रेक्टिस के अंदर आपने उबजर्व किया हो, सपोज कि यह रभी का क्रोप है, तरसों हैं वो यहां पर उगाए जाएगा या किसी दूसरे तरीके का जो आप देखी कि दिसके अंदर बेसिकली जो राइजोम्स है उसके थूरू नाइट्रोजन फिक्सेशन का जो वर्क है वो केरी किया जाए सोईल के अंदर में सोईल का जो प्रोड़क्टिवटी है उसको यह बूश्ट करें हो सकता है कि हमारे जो फार्मर जो सेक्टर है फार्मर जो कम्मुनिटी है उनको एक्जैक्ट वर्ड सा वो ना पता हूं पर आप देखी उनका जो प्रेक्टिस है उसके अंदर यह ट्रेडीशन आपको देखने के लिए मिलता है अगर आप जरू करते हो कि हर एक साल हर एक समय हर एक सीजन की रिगार्डिंग में जो सेम क्रोप से उसको नहीं उगाए जाता है अगरिकल्चर फिल्ड के अंदर में जिससे कि वहां पर ज समय दिया जाएक 2000 एंदर में उसको क्लेक्ट कर लिया जाएगा अग्रे जो एनिमल्स अनकी रिगर्डिंग में इन्यो Flynn आप देखी कि नाइट्रोजन सेशन का जो रोल यह वो प्ले कर दिया जाएगा मस्टर्ड की दुवारा क्योंकि वहां पर नाइट्रोजन सेशनρά जिय किया जाता है आसाम के वहाँ पे table हम बात करें कि करें तो Mikro Plastic स्वारे में हैं कि हमारे जो Presen Balance ले रही है उसके अंदर भी आपको जो माइप्नल प्लाश्टिक सांगंका प्रेजेंस आपको देखने वें बिलता है नंबर काफी कम है उनका जो amount है वो काफी कम है बट आप देखे कि जो microplastic है उनके presence के बारे में यहाँ पर discuss किया गया है काफी सारे ऐसे भी आप देखे कि जो face wash है और different different kind of cream से उसके अंदर mention किया जाता है वो bio degradable है पर इस्टुडेंट्स उनके अंदर भी जो testing and screening के थुरू पता लगा है कि वहाँ पर भी जो microplastic है वो है तो basic आपको जानकारी यह होना ची कि microplastic है क्या इस्टुडेंट्स अगर हम microplastic के बारे में discuss करें तो आप देखें कि 5 mm से कम का जो यहाँ पर diameter का कोई area है जो plastic का है उसको microplastic के रूप से observe किया गया है और यह जो microplastic है उसके use के regarding में अगर हम discuss करें तो polyethylene नाम का जो polymer है उसका जो prominent है वो आपको products के अंदर देखने के लिए मिलता है काफी सारे countries के दुआरा इनको ban किया गया है जिसके अंदर इंडिया है वो नहीं है इंडिया के अंदर अभी आपको microplastic का जो ban है वो नहीं मिलता है और students microplastic हमारे daily purpose का जो things है उसके अंदर presence होनी की वज़े से आप देखी कि impact करता है हमारी body के अंदर भी इसका जो presence हो देखने के लिए मिलता है समय समय पे जब भी screening किया जाएगा जब भी यहां पर testing किया जाएगा तो आप इनका जो presence हो देखने के लिए मिल रहा ह था 5 mm के regarding में हैं इंडिया के दुवरा जो single use plastic है single use plastic है उसको बेन किया गया था 2022 के समय में कि single use plastic है उसका use है वो ना किया जाए अब आप देखी कि plastic इतना ज़्यादा harmful है तो क्यों आपको यह देखने के लिए मिलता है क्यों इसका use है बेन के बाद में भी इसका presence आपको द जाएगा लोगों को literate करने का जरूरत है लोगों को बताने का जरूरत है कि यह इसके किस तरीके से जो नुकसान है इसके नुकसान है agriculture productivity के अंदर भी आप देखी कि जो single use plastic है अगर वो वहाँ पर पाया जाता है तो agriculture का जो productivity है उसको भी वो decline करता है damage होता नहीं है काफी साल तक इसका जो damage हो आपको नहीं देखने के लिए बिलेगा तो यह कुछ इसके नुकसान है उसके regarding में people को aware करने का जरूरत है awareness अगर generate होगा तो इसका जो समय के साथ में जो use है वो decline होगा government के दुवरा काफी सारे efforts लगाए गए आप देखी कि जो यहाँ पे glass का जो bottle सा उनका भी use करने का जो efforts हो लगाए गए थे government के दुवरा बायो डिग्रेडेबल जो bottle सा उनको भी use किया गया government का जो meeting सा उसके regarding में बट इसका भी use eliminate करना लोगों के awareness के तो ही यह possible है Supreme Court के दुवरा एक case के अंदर बताया गया कि जो bail है वो norm है किसे भी एक person के regarding में और jail आप देखी कि exception category के अंदर ही उसको grant किया जाएगा चाहिए वो PMLA money running के regarding में जो case हो वहाँ पर भी जो bail है उसको norm के बारे में बताया गया है और jail एक exception category के अंदर ही grant किया जाएगा यहाँ पर basically mention है next अगर हम discuss करें तो दहली रिज के बारे में है इस्टुडेंट दहली रिज basically क्या है आप देख सपोज कीजिए आप यह कि यह हमारा राजस्तान है यह राजस्तान है राजस्तान के सदन पार्ट में गुजरात है यहाँ पर आपको जो sorry यहाँ पर आपको ज जानते हैं अरावली के नाम से जो अरावली मौंटेन रेंज है वो कहां से originate करती है गुजरात के वहां से पर आप देखी कि राजस्तान से हरियाना सदन पार्ट हरियाना मेवात का जो रीजन है पर उसके बाद में देहली के अंदर हमारा जो पावर हाउस सेंटर कुन सा है राइसेना हिल्स है राइसेना हिल्स सक इसका जो extension है वो आपको देखने के लिए बिलता है पर देहली के अंदर देहली रिज का जो एरिया है अगर आप देहली के अंदर में जो old राजेंदर नगर है जो कोचिंग एरिया है वहां पे कभी आप विजिट किये हो तो आप दे कि उसको देहली रिज के अंदर में यह जे प्रोटेक्टेड एरिया के रूप से प्रिजरू किया गया है तो वहां पे कुछ ट्रीज है उनको काटा गया था तो उसी के रिगार्डिंग में जो केस वो यहां पे सुप्रिम कोर्ट के अंदर पहुंचा है 1994 के समय में अगर किसी भी समय देहली रिज के अरिया से जो पेड है उसको अगर कट करना है तो ट्री ओफिसर है उनका जो परमीशन है या सुप्रिम कोर्ट का जो परमीशन है वो जरूर से होना चाहिए तो यह देहली रिज के बारे में में मेंशन है जो किसका एक्स्टेंशन है अरावली का ही ए मिलता है गुजरास से आमारा जो राइसेना हिल्स का एरिया है जहां पर हमारे प्रेशिडेंट हाउस नॉर्थ ब्लोक साउथ ब्लोक सेच्वेटेड हैं जो हमारे पॉलीशी सेंटर से हो सेच्वेटेड हैं वहां तक आप देखी कि इसका कंटीनियोस एक्ष्टेंशन है अंडरग्राउंड जो एक्ष्टेंशन है वह आपको हरीदवार तक देखने के लिए मिलता है इस्टूरेंट्स अगर हम अरावली के बारे में ही डिसकस करें काफी बार मेंशन किया जाता है इसके अंदर राजस्तान का ये जो इस पेसली ये इसके पॉजेटिव इंपक्ट के बारे में अगर हम डिसकस करें हमारे वैस्टन पार्ट और राजस्तान के अंदर में आपको जो डेजर्ट है वो देखने के लिए मिलता है आप देखिए कि डेजर्ट को भी रोका जाता है अरावली के दौरा जो यहां पे ड्राइव से उनको भी रोका जाता है तो इस्टुडेंट डेजर्ट को गनफाइन खिया गया है वैस्टन पार्ट के अंदर में राइव इंडस उनको भी रोका गया है तो आप देखिए किसका कुछ नेगेटीव भी नेगेटीव यह हैं कि हम जब भी मानसून के बारे में रेड करते हैं तो इंडिया के अंदर में आपको कुन सा मानसून देखने के लिए मिलता है मेली साउथ वेश्ट मानसून साउथ वेश्ट मानसून का जो विंड्स हैं अरावली का ही सिमलर पैरलल डायरेक्शन में होने की वज़े से काफी बार आप देखी कि आगर यहां पे जो बारी सब नहीं क्रियेट किया जाता है कुछ कुछ जगे पर जो आपको जो लोकल कंडिशन से उसके रिगार्डिंग में जो रेन फॉल है वो देखने के लिए मिलेगा अगर यह अरावली का जो डायरेक्शन है वो इस तरीके से होता इस तरीके से अगर डायरेक्शन होता तो इस्टन पार्ट कम्بृतली डिफरेंट है इस्टन पार्ट आपको कम्प्लीटली जो डिफरेंट हो देखने के लिए है आप देख़ी कार्ण कि रे गया है। अगर हम बात करें बेंगलॉर के पररसपेक्त्रिब से हैं बेंगलॉर में इस्टी ऑ क्या गया है, और वो सामने आये हैं जहां पर डोक्स के दुवारा अटेक है वो किया गया तो आप देखी कि हमारा जो लोकल जो अथियूरिटी है जो अर्बन एरिया के अंदर में जो अर्बन इंस्टिटीशन है अगर हम रूरल एरिया के रिकार्टिंग में डिसकस करें तो पंचायती राज इंस्टिटीशन है उन लोकल अथियूरिटीज का यहां पर रस्पोंसिबिलिटी है कि इस्टीट डोक्स है उनका जो बर्थ है डैथ है उसको कंट्रोल करना बर्थ को यहां पर कंट्रोल करने का जो रस्पोंसिबिलिटी है वो लोकल अथियूरिटीज का है काफी बार आप में उनके वहां पे जो इंपेक्ट हैं जो उसकी जो सिम्टम से वो डवलक हुई है उनका जो डैथ है वो देखने के लिए मिला था एक ऐसे भी चिल्डरन है जिनके दुवारा घर के उपर नहीं बताया गया उनका डैथ हुआ तो बैसिकली जब भी एनिमल के दौरा बाइट क किया नहीं गया बेटर वे के अंदर में आपके GS1 का भी ये टोपिक है जिसके अंदर में अरबनाईजेसन का जो प्रोब्लम सर उसके रेमेडीज क्या है वो आपको बताना है हो सके आपसे ये क्यूशन पूछ लिया जाए क्या अरबन एरिया के अंदर में जो इस्ट्रीट इरिया आपको कॉंक्रीट का एरिया देखने के लिए रिया वॉकिंग एरिया है जो भी कॉंक्रेट देखने के लिए होगा है होट तरीके का condition है आप देखे की soil का presence नहीं है concrete है concrete आपको summer के समय काफी heat आपको देखने के लिए मिलता है day के समय भी heat करता है night के समय भी heat हुआ करता है soil को basically इनके दुआरा rural areas के अंदर use किया जाता था अपने life के regarding में इनका use हो देखने के लिए मिलता है पर आप देखे की concretization एक one प्रेसे भी लोग हैं जो care के regarding में काफी कुछ invest है वो करते हैं next अगर हम discuss करें करनाटका के जो governor है यह news भी करनाटक के perspective से था यहां पर भी करनाटक के बारे में है करनाटक के जो governor है उनके दुआरा 11 जो bills है उनको वापिस से send किया गया है पर आप देखी कि governor को क्या power है bills के regarding regarding में governor का आपको veto power है वो पता होना ची आर्टिकल कौन सा है veto power के regarding में 200 आर्टिकल 200 है 200 वन भी है जिसके अंदर वो president को बिलको रैफर करेंगे आर्टिकल 201 है जिसमें वो किसको रैफर करेंगे बिलको president को आर्टिकल 200 में क्या है एक तो यहाँ पर governor के दुआरा जो bill की regarding में जो assent वो दे दिया जाए assent यहाँ पर दे दिया गया एक तो यह right है second right क्या है assent को withhold कर लिया गया तो suspensive veto है वो आपको देखने के लिए मिलता है governor को और यहाँ पर return कर दिया गया बिलको आपको वापिस से assent किया जाता है assembly को assembly के दुआर अगर फिर से pass करके भेज दिया गया तो governor को अपना जो assent वो यहाँ पर देना ही होगा अगर president को refer कर दिया गया है bill यहाँ पर basically तो आप देखे कि जो governor है उनको completely bypass है वो देखने के लिए मिलता है next अगर हम बात करें war and peace के बारे में हैं आप देखे कि last year काफी सारे states उनके दुआरा भी approach किया गया था supreme court के अंदर में कि governor के दुआरा time bound manner के अंदर में जो time bound manner के अंदर में जो assent वो नहीं grant किया जाता है बिल्स के regarding में कि governor का responsibility है एक time bound manner के अंदर में assent वो यहाँ पे grant किया जाए students आपको यहाँ पे pocket veto के बारे में भी पता होना थी president के पास हुआ करता है pocket veto pocket veto के अंदर कितने दिन के लिए Indian president वो बिल को रख सकता है unlimited time के लिए जो बिल है उसको रख सकता है pocket veto के अंदर में यह आप correct करना अगर मैं incorrect हूँ यहाँ पे 10 days के regarding में अगर आपको पता नहीं है तो प्रेशिडेंट का chapter है chapter number size 17 है लक्समिकानत के बुक के अंदर में जाके वहाँ से read कीजिए या अगर पोलिटी का कोई other book है जो आप read करते हो वहाँ से जाके इसको read कीजिए वार एंपीश के बारे में हैं इंडिया के दुवारा क्या यहाँ पर पीस नेगोसियेटर का जो रोल है वो प्ले करना चाहिए प्रजेंट समय में जैसे रस्या यूक्रेइन का जो conflict उस दौरान में किया गया है इंडिया के दौरा यूक्रेइन के विजिट के दौरान में पीम के दौरा कहा गया कि we are always on the side of the peace और पीस का establishment हमारा UN Charter के जो principles है उनका establishment हमारा यहां पर main जो principle है main mandate है उसके बारे में इंडियान पीम के दौरा mention किया गया है तो इस्टूरेंट्स 1950s के समय भी जो आप देखी कि ओस्ट्रिया के वहाँ पे ओस्ट्रिया के इस्ट्रिया के अंदर में USSR के दौरा जब attack किया गया था तो इंडियान पीम के दौरा उ चुला है उसके बारे में Korea की रिगार्डिंग में जो UN का जो commission गया था वहाँ पे peace के establishment की रिगार्डिंग में तो इंडियान परसन के दौरा ही head किया गया था North Korea and Southern Korea का जो conflict है उसको भी इंडिया की दौरा है जो रोल है वो आपको देखने के लिए मिलेगा तो इंडिया का आप देखी के ancient समय से ही काफी रोल है ancient समय से अगर हम बात करें इंडिपेंडेंस के समय से ही उस ancient समय के बर रिगार्डिंग में अगर हम रीड करें तो इंडिया ओल्वेज पीस का जो प्रियेचर या पीस का जो प्रमोडर है वह आपको देखने क्लिए मिलेगा इस के करना होगा International Atomic Energy Agency है उसके जो इफ़र्ट्स है कि वहाँ पे जो नुक्लियर सेप्टी के रिगार्डिंग में वहाँ पे एक नुक्लियर पावर प्लांट के अंदर जो आप देखी के अटेक हुआ था तो उन नुक्लियर जो सेप्टी है उसको भी एंशेर करना इंडिया का एक responsibility है तो उन सब एरियास के रिगार्डिंग में भी जो concern से उनको rage किया गया है इंडिया को अपना जो प्रोब्लम से उसके उपर ध्यान देना चाहिए प्रजेंट समय में ऐसा कुछ भी यहाँ पर बताया गया है तो basically आप देखिए कि every जो things है double-edged sword के रूप से आपको टेखने के लिए मिलेंगे साउथ एसिया के बारे में है और इंडिया और पाकिस्तान को यहाँ पर compare किया गया है साउथ एसिया के बारे में आप देखी कि democracy का जो backlash का जो situation है वो आपको यहाँ पर create हुआ है कैसे यह create हुआ है students 2021 के समय में 2021 के समय म्यानमार का जो military है उनके द दोरा election के अंदर में जो rigging है वो किया गया है तूटाव जैन 22 के समय आप देखी कि सिरलंका के अंदर यह situation है वो create हुआ फिर आपको पाकिस्तान के अंदर यह situation देखने के लिए मिलता है तो साउथ एशिया के जो majorly countries है वहाँ पे इस तरीके का जो situation है इसके लाब आप के दुवरा या military authorities के दुवरा students present समय में इंडिया के जो elections वो भी conduct हुई और बंगलादेश के अंदर में अभी recent जो incident हो सामने आया है तो South Asia के South Asia के अंदर completely आप देखे कि इसका जो effect है जो democracy का जो यहाँ पे आपको degradation है जो इस तरीके से military authority का जो overthrow करना हो political unrest का जो situation हो create हुआ ह इंडिया के अंदर भी यह possible है इंडिया के अंदर इसका जो possibility है वो आपको काफी कम देखने के लिए मिलेगा आप देखी कि हमेशा से ही इंडिया के अंदर में आपको mass base के उपर जो political parties है उनका development हुआ इंडिया national congress है जो हमारे freedom movement के दोरान में mass base level के उपर जो political party है वो आपक उस दोरान में काफी कम लोग हैं उनके दोरा discuss किया जाता था कि हमें freedom को achieve करना है reforms को carry करना है उसके regarding में पर जैसे ही MK गांदी हमारे freedom movement के अंदर enter करते हैं उनके दोरा उस moment को mass movement बनाया गया every sector of the हमारा society है उसको add किया गया Indian freedom movement के अंदर में मोहंदास करमचंद गांदी के दोरा आपको mass base जो political parties का जो development है वो South Asia के जो इंडिया के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है इंडिया और पाकिस्तान के दोरा साथ ही इंडिया और पाकिस्तान के दोरा साथ ही जो independence है उस democracy का establishment है mass based political party का system इसका main region है बड़ आप देखी कि पाकिस्तान के अंदर में जो इसको initiate किया गया था पाकिस्तान का जो establishment हो Muslim league के दोरा किया गया था Muslim league का वैसे establishment कहां से हुआ था उसका जो establishment हो बंगलादेश से आपको देखने के लिए मिलेगा 1906 के समय में letter phase के अंदर में उनका जो demand है कि पाकिस्तान state हमें create करना है Bangladesh state create करने का demand हो नहीं देखने के लिए मिलेगा क्योंकि वहाँ पे आप देखी कि जो मास जो जो ग्रोफिकल एरिया है वो लारजर था इसी वज़े से पाकिस्तान इस्टेट क्रियेट करने का जो डिमांड है वो आपको देखने के लिए मिलता है वैसे जो मुस्लिम लीग का जो इस्टेबलिस्मेंट है वो 1906 के समय आपको बंगलादेश के वहाँ से देखने के लिए मिलेगा अगर हम बात करें इसके लेटर फेज के अंदर में तो आप देखी कि वहाँ पे मुस्लिम लीग के दुवारा जो और्गनाइजेसनल जो उनका जो इस्ट्रेक्चर है वो वीक हुआ करता था पाकिस्तान के वहाँ से जो उर्दू लैंग्वेज हीरे उसको यूज करना है तो इस्ट्ट्टेंρ आप देखी कि यहाँ पर बंगलादेश है यहाँ पर बंगली लैंग्वेज है वो यूज आपको देखने के लिए मिलेगा पाकिस्तान इधर है वेस्टन पार्ट के अंदर में यहाँ पर जो और्द जो एरियाज हैं जिसकी वज़े से आपको डिसकंटेंट और बंगलादेश का जो लिबरेशन है वो क्रियेट होता है तो इस्टुडेंट्स यहाँ पे इंडिया के अंदर में आप देखी कि कम्प्लीटली एक्सेप्शनल है फंक्शनल डेमोक्रेसी है अकाउंटेबल जो डे पावर का जो कैप्चर है करपसन है और फियर इलक्सन का जो कोंसेप्ट हो आपको नहीं देखने के लिए मिलेगा किसी भी पॉलिटिकल लीडर के दुवरा टैनियोर को कम्प्लीट नहीं किया गया है उससे पहले ही जो मिलिटरी का उथरिटेरियन से उनके दुवरा उसको है वो कर दिया जाता है तो इंडिया का जो जे एगजामपल है उसके रिगार्टिंग में यहां पे डिसकसन है नेश्ट अगर हम बात करें अबैं चुबर क्लोसिस के बारे में जो हीडन है यहां पर जो डीटमेंट के रिगार्डिंग में लिटल बीट विट लेस है आपको इंडिया के अंदर जो मिसिंग जो टीबी जो पेशेंट सब्सक्राइब के आसपास पर संसरी देखने के लिए मिलते हैं इन्डिया के अफर्स को यहां पर जो फोर स व और गया है कि surveillance को यहां पर प्रोपर screening को carry out किया जाए जिससे कि हम यहां पर जो tuberculosis का जो medicines है उनके जो side effects है उनको भी reduce किया जा सके diagnose कर सके proper screening and testing के थुरू में और chest x-ray है वो one of the main आप देखिए कि surveillance के regarding में जो tool है उसको use किया जाता है tuberculosis के जो patients है उनके detect के perspective से next अगर हम बात करें पोलियो के बारे में हैं आप देखिए कि पोलियो के regarding में जो data है उसके अंदर ये भी बताया गया कि vaccination है vaccination का जो implementation है वो यहां पर reduce हुआ है हो सकता है कि COVID-19 का वज़े से जो disturbance क्रियेट हुआ COVID-19 की वज़े से जो disturbance क्रियेट हुआ students COVID-19 के समय और भी health के तो आप देखी कि काफी सारे impact आपको देखने के लिए मिलते हैं तो COVID-19 के दुरान में जो main जो concentration है वो आपको कोविट के जो cases है COVID-19 के जो impacts है उनी के उपर आपको देखने के लिए मिलेगा तो आप देखी कि vaccination के यहां पर जो proper implementation है grassroot level के उपर उसके जो implementation है उसके reduce के बारे में बताया गया है अब यह polio का जो case है वो कहां पर सामने आया था basically वो vaccine based polio का जो case है वो सामने आया है polio का case सामने आया है Megalia के वहां पर Megalia के वहां पर आया है Megalia के वहां पर तीन hills है कौन-कौन सी hills है गारो है खासी है और जैंतिया है तो आप देखी कि West Garo Hills का जो area है वहां पर यह polio का case है वो सामने आया solio का jopat V vaccine होता है V vaccine के अंदर जो virus है virus को आप देखी की काफी death है जो उसका situation है उसके round उसको carry किया जाता है vaccine के अंदर में क्यों virus को carry किया जाता है V vaccine के अंदर में तो कि आप देखी की जब व व路र्स आपकी body के semaine travelling करेगा तो उस दौरान में आपका body का जो natural immune system है वो activate होगा body के natural immune system के दुवरा उसको eliminate है वो किया जाएगा तो उसी को develop करने के regarding में आपको vaccine के अंदर में जो virus है वो उसका जो weak form के अंदर में virus हुआ करता है आप देखी completely strong form के अंदर virus नहीं होगा तो उसको यहाँ पे vaccine based जो polio का जो case हो सामने आया तो उसमें detect किया गया screening किया गया analysis किया गया कि यहाँ पे जो virus जो सामने आया है उसके behind में region यह है कि उस person का जो immunity level है वो काफी कम था immunity level काफी कम केस वज़े से था तो vaccination का जो analysis किया गया vaccination का proper implementation है वो नहीं है तो इंडिया का जो fight है against the polio वैसे तो इंडिया polio free है 2011 के समय last time case हो सामने आया था WHO के दुवरा 2014 के समय इंडिया को जो polio free है वो declare कर दिया गया था world health organization के दुवरा बट आप देखें कि vaccine based जो polio का case सामने आया है vaccination के process के बारे में discuss किया गया है जिसे कि immunity को boost किया जा सके और उसके regarding में आपको hepatitis है tuberculosis है और भी काफी सारे things है जिनके regarding में जो vaccine है वो दी जाती है mission इंदर धनूस है उसके regarding में आप देखें कि seven हमारे जो disease है उसके regarding में children's को जो vaccine है वो आपको देखने के लिए मिलेगा next अगर हम discuss करें हर्याना के अंदर इलक्सन है आप देखें कि यहाँ पर इंडिया का एक carbon के regarding में इंडिया का जो carbon structure है उसके regarding में एक editorial mention था performance achieve and trade जो performance achieve and trade का एक concept है carbon market के regarding में इंडिया को carbon neutrality को कबचीव करना है 2070 के अंदर में वर्ड को कबचीव करना है 2050 के अंदर में इंडिया का जो target है 2070 के अंदर हम carbon neutral country है वो होने चीए तो आप देखें उसके अंदर काफी कुछ mention था बस आपको इतना जो पता है वो होना चीए next अगर हम बात करें हर्याना के regarding में आप देखें एक political party है उनके campaign के अंदर जो children's है उनके दुआरा को slowening है वो किया गया election commission के दुआरा जो notice है वो issue किया गया है अब basically आपको यहाँ पे कुछ जानकारी होना चीए जानकारी आपको यह होना चीए कि children's को किसी भी sector के अंदर use नहीं किया जाता है जानकारी होना चीए कि इंडिया के अंदर जो children का जो definition है वो नहीं है exact definition नहीं है अगर हम protection of children from sexual offense के बारे में discuss करें तो 18 years से कम का जो person है उसको children माना गया है जो एनाईल justice act के regarding में discuss करें तो आप देखी कि 16 से कम age का है उसको children माना गया है 16 to 18 का जो bracket है उसके अंदर में उसको adult के रूप से treat किया जाएगा अगर हम बात करें हमारे जो education policy जो उनके regarding में तो आप देखी एक article जो 21 A है वहाँ पे 6 to 14 का जो age है वो आपको देखने के लिए मिलता है तो 14 का जो age है उसको children माना गया है तो अलग-लग areas के अंदर में children का जो proper definition है वो नहीं है अलग-लग laws के अंदर में अलग-लग age criteria के अंदर वो children है तो basically यहाँ पे जो children है उनका use किया गया election commission का कुछ guidelines हुआ करता है कि children को नहीं use करना है less than 18 को तो आप देखी कि voting right भी नहीं है पहले तो 21 को voting right हुआ करता था 61st constitution amendment act के तुरू 18 year को जो voting right है वो दिया गया है next अगर हम discuss करें students 14 से जो कम के जो बच्चे है उनको basically hazardous industries के अंदर तो allow नहीं किया गया है हजार्डियस industries के अंदर allow नहीं किया गया है article 24 आपको याद होना चाहिए article 24 क्या है children's के rights के regarding में जिसके अंदर बताया गया है कि 14 से जो कम एज के जो बच्चे है वो किसी भी hazardous condition के अंदर जो work है वो नहीं कर सकते है कोई भी factory के अंदर work नहीं कर सकते 2006 के समय फिर एक कानून लाए गया उसके अंदर बताया गया कि हमारे जो hotel industry के अंदर में जो servant के रूप से basically highway के जो ढ़ाबाज हुआ करते हैं वहाँ पे servant के रूप से भी आप देखी कि जो 14 एर से जो कम एज की जो बच्चे हैं वो नहीं काम कर सकते हैं हैलास अत्यारती सर हैं उनके दुआरा बच्पन बचाओ अंदोलन चलाए गया था उनको nobel प्राइज है वो भी मिला है अब आपको यहां पर एक जानकारी होना चीए कि household का जो work है household means आप देखी कि 14 से कम का बच्चा है घर के अंदर agriculture का प्रेक्टिस है क्या उनके दुआरा agriculture के अंदर लिटिल बिट जो work है वो किया जा सकता है नहीं किया जा सकता तो household work के अंदर उनको लाउ किया गया है entertainment जो इंडिस्ट्री है जैसे की वीडियो जैसे कि यहां पर singing के काफी सारे competitions हुआ करते हैं कमेज के बच्चों के तो dance इंडिया dance के आप देखे कि dance इंडिया dance का एक प्रोग्राम है वो हुआ करता था तो बच्चों को अलाउ किया गया है entertainment के परपस से जो सरकास उसके अंदर भी आपको काफी बार जो चिल्डरन सा वो देखने के लिए मिलते हैं हैजार्डियस इंडिस्ट्री के अंदर अलाउ नहीं है family business के अंदर उनको अलाउ किया गया है suppose कि यह किसी person के वहाँ पे soap है तो soap के उपर भी वो बैठ सकते हैं ऐसा नहीं है कि वहाँ पे उनके basically article 24 के violation के regarding में jail के अंदर उनको send कर दिया जाएगा hazardous industry किसी other person के अंदर में जो work है वो नहीं कर सकते जो family से belong नहीं करता है next अगर हम discuss करें तो प्रदानमंत्री जंधन योजना के बारे में हैं 10 years हैं वो complete हुए है PM sir के दुआरा mention किया गया dignity and empowerment को इस प्रदानमंत्री जंधन योजना के दुआरा promote किया गया है किस तरीके से promote किया गया students आप देखी कि women का empowerment हुआ है women का empowerment किस तरीके से एक तो आप देखी कि banking sector के अंदर हमारे जो country के अंदर women से वो नहीं हुआ करते थे banking sector के अंदर नहीं हुआ करते थे उनके जो bank accounts वो open हुए है banking sector के अंदर जो money का circulation है वो भी यहाँ पर increase हुआ है इन bank accounts के थुरू में आप देखी कि minimum balance तो आपको carry करना होगा bank के अंदर में जो आपका account है उसके अंदर में तो bank का money का circulation है वो भी increase हुआ woman को जो financial domain के अंदर add किया गया अगर उनका जो dbt है direct benefit transfer है वो इसी के थुरू आप देखी कि receive होगा इसी के थुरू receive होगा तो प्रदानमंतरी जंदनी योजना हमारे financial inclusion women's को financial domain के अंदर add करने के regarding 2014 से पहले आप देखिए rural area के अंदर especially आपको देखने के लिए मिलेगा कि काफी कम ऐसी women's है जिनके bank account हुआ करते थे काफी कम ऐसी women's है जिनके bank account हुआ करते थे 2014 के बाद में यह जो scenario है वो change हुआ है direct benefit transfer के regarding में हो social security के नाम पे जो government के दुआरा जो state government है center government उनके दुआरा social security के नेम पे जो pension सा वो दी जाती है उसकी regarding बनके जो bank account सा ओपन हुए है तो आप देखिए कि financial domain के अंदर में women's का जो empowerment है जो dignity है उसको improve करने के अंदर में इस जो योजना है उसका काफी बड़ा important role है next अगर हम बा विंग है जो कि आपको बीरो police research and development के regarding में एक विंग है वो देखने के लिए मिलता है आप देखिए के NCRB के अंडर ये work किया करते हैं NCRB के अंडर ये work करते है national crime record bureau के अंदर में police जो हमारे crimes के जो data उसका analysis होता है यहाँ पे कि किस तरीके से जो policing है उसको एजे effective tool के रूप से use किया जाए जिससे की economy growth है वो देखने के लिए मिले तो आप देखिए कि law and order अगर यहाँ पर maintain है किसी भी state area के अंदर में तो वहाँ पर आपको already जो progress है जो development हो आपको देखने के लिए मिलेगा means peaceful जो condition है वो होना चाहिए local जो crimes है उनको control किया जाए police के दुआ तो effective tool है policing उसके बारे में discussion है union government के दोवरा आप देखी कि जो labor unions है उनके उनके साथ में जो discussion किया गया labor code के implementation के बारे में all India trade union congress के बारे में आपको पता होना चाहिए कब इसका establishment हुआ किसके दोवरा इसको establish किया गया 1920 के समय हुआ लाला लाज पतराई है दिवान चमललाल है उनका यहा फ्रू में और यहां पे जो FPO है farmer produce organization है 2% की दौरा भी 10% को भी एड करते हुए farmer produce organization है उसको develop किया जा सकता है अब farmer produce क्या है farmer produce organization अगर आपके दौरा fishing का जो activity है आपके दौरा मचली पालन किया जाता है तो अब भी आप 10 लोगों का एक group बनाके farmer produce organization को create कर सकते हो आप देखी कि farmer produce organization को भी agriculture infrastructure fund के अंदर add किया गया है जिससे कि इनको भी जो fund है वो allocate किया जा सके नेक्स्ट अगर हम बात करें चांदीपुरा वाइरस के बारे में है गुजरात के वहाँ पे इसके जो cases है वो सामने करता है डबलू एचो की दुवारा कहा गया है कि आने वाले वीक्स के अंदर में इसका जो transmission है वो increase हो सकता है उसकी possibilities के बारे में बताए गया है तो आप देखें कि क्यों increase हो सकता है अभी मानसून का समय है मानसून की जाने के बाद में आप मानसून का जब विड्रोल होगा तो उसके बाद में जो ड्राइ कंडिशन से वो डवलप होगा तो हो सकता है कि उस दोरान में जो mosquitoes है एड़ी सैंसे प्लाइटी जो mosquitoes है एई-एस की नाम से या आप देखें कि जो सेंड फ्लाइज है उनकी दोरा बेसिकली इसका जो टांस्मिशन है वो किया जाए तो एक वोर्निंग है एक अंसन है उसको यहां पर रेज किया गया चिल्डरन्स को यह इंपक्ट करता है गुजरात राजस्तान के वहां इसके cases सामने आये थे निको बार आई-लैंड का जो यहां पर डवलप्मेंट प्रोजेक्ट है उसके रिगार्डिंग में देखने के लिए बिलता है तो टर्टल के कंजर्वेशन के रिगार्डिंग में काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट है निको बार का जो जो वाइल लाइफ एरिया जो वहां पर वाइल लाइफ सेंचुरी उनके बारे में आपको पता होना चाहिए कैम्प बेल नाम का एक सें प्रटीशल कूप का जो कॉंसेप्ट है ओर डिसकस किया गया अपोजिसन के लीडर्स के दौरा एक्जाम के परपस से नहीं इंपोटेंट है एक पॉलिटिकल लीडर है उनको बैन किया था जूडिसरी के दौरा उनके दौरा अपनी डोटर है उसको इलक्शन के अंदर में कि उनके दौरा इलक्सन को कंटेस्ट किया जाएगा नेक्सट अगर हम डिसकस करें च्टूरेंट्स यहाँ पर सीवीडेन के पर्सपेक्टिफ से है सीवीडेन के अंदर में जो हेट क्राइम से उसको म Gibson किया गया रसिया यूक्रे में क्राइशिस के पारे में है और यहाँ जो discuss किया गया है एरान के बारे में इरान के बारे में जब फिर दिसकेसन होता है तो आपको 2023 का जो nobel peace prize है उसके बारे में पता होका होना चाहिए 2023 के समय एरान के वहाँ पे women's के द्वारा जो protest वो भी किया गया था महसा यमीनी नाम का एक परसन है उनका वहाँ पे डैथ भी हुआ था पर आप देखी कि नर्गिस मोहमदी नाम से जो जो वुमेन है जो जील के अंदर बंध है प्रजेंट समय में 2023 का जो नोबल पीस पराइज है उनके वुमेन राइट के जो इफर्ट से उनकी रिगारडिंग में दिया गया आप देखी उस से पहले 2003 के समय इरान के वहां से एक woman activist है उनको जो Nobel Peace Prize है वो दिया गया था इसके लाव students मंगला देश के अंदर जमात का जो ban है उसको withdrawal किया गया है Israel के दुवारा West Bank के अंदर attack किया गया है तो continuous attack and counter attack का जो news है वो यहां से है Israel के वहां से आपको देखने के लिए मिलेगा South China Sea के अंदर US के दुवारा intervene ना किया जाए यह चाइना के दुवारा warning दिया गया है फिलिपाइनस के इस matter के अंदर में फिलिपाइनस के दुवारा continuous कहा गया कि South China Sea के अंदर चाइना के दुवारा territorial जो sornity है territorial area है उसके उपर में जो attacks हैं वो किये गए हैं उनको violate किया गया है पर आप देखिए ख़वानिस्तान के अंदर में तालिबान का power है present समय में तालिबान के दुवारा काफी सारे जो ban है वो लगाए गए है women's के against में तो women's के दुवारा अपना today's newspaper discuss है तो भी जो भी आपको information मिला हो उसको note down कीजिए उसको revise कीजिए और comment section के अंदर answer जरूर से दीजे student thank you thank you very much